एक और बड़ी खबर की बात कर लेते हैं बड़ी खबर अभुपाल से मिल रही है यहां इन दौर में करेक्टर और डॉक्तरों की विवाद पर मंत्री सारंग का बयान सामिया है तो चाहे कहना है कि विवाद जो है जो लगधक्त समट पूका है डॉक्तर काम पर लॉट रही है इन दौर में करेक्टर और डॉक्तरों की विवाद पर बोले हैं कि इसका शुक्षा मंत्री विश्पास सारंग उनका कहना है कि विवाद लगधक्त सुलज गया है डॉक्तर काम पर लॉट रही है इन दौर में कलेक्टर और डॉक्टरों के बीच विवाद वस्तारंग का बयान लगभर विवाद सुलज चुका है डॉक्टर काम पर लॉप रहते हैं तो बड़ी खबर मुझे लगता है कि विवाद सुलज गया है इसमें कोई बहुत अब देर नहीं है सभी वर्ग एक दूसरे के समन्वाई के साथ काम करें यही अपेक्षा है मुझे लगता है विवाद सुलज गया लोग डॉक्टर काम पर लोट आए तो इन दौर में कलेक्टर और डॉक्टर के बीच विवाद हुआ था वो लगभग सुलज चुका है और जिके साथ शुक्षा मंतरी विश्वास सारंग का भी बयान सामने आया उनका कहना था कि जो डॉक्टर हैं वो काम पर लोट रहे हैं इस करोना काल में सबसे ज़्याद अब शक्ता डॉक्टरों की और ऐसे में विवाद जो है वो लगभग सुलज गया है फॉलाइंट पर एसोसियेट एडिटर गीत दिक्षिट जी मारसा जुड़ चुके हैं गीजी विवाद सामने आया था कलेक्टर और डॉक्टरों के बीच में तब तमाम सवाल खड़े अब अच्छी खबर ये जरूर है कि विवाद सुलस्ता नजर आ रहा है और डॉक्टर भी काम पर लौट रहे हैं क्या कुछ कहना था चिकित सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग का मैं आपको बता दू अंकुछ की ये विवाद जो है दो तीन दिन पुराना है जिसमें डॉक्टरों की अपनी कुछ दिमांड्स को लेके लवातार वो बात कह रहे थे उन्होंने कई फोरम पर अपनी बात पहुचाई उसके बाद जो है पहां के प्रभारी मंत्री और सांव करेका उनको एक तरह से सुकून बरी कोई खबर देनी थी वो दियो उसके बाद जो है डॉक्टरों और जिला प्रशाशन के बीच में जो विवाद था उसका पढाक्शेप हो गया है कि तहत विश्वास सारंग ने भी बात कही कि डॉक्टरों की मान सम्मान की और ये मंत्री काम पर लोट करें बल्कुर वाद शुगरी आपका तमाम जानकारी के लिए तो विवाद सुलच चुका है डॉक्टर काम पर वापस लोट आए हैं करेक्टर और डॉक्टरों की बीच विवाद की खबरे दो से तीन निनों पहले निकल कर सामने आए थी और अब ये